हेलो एवरीवन, आप सभी का इस चैनल में स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे cosmetics जिनका हम makeup के लिए यूज़ करते हैं, उन्हें English में क्या बोलते हैं और उनका क्या यूज़ होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
सबसे फर्स्ट प्रोडक्ट जो हम makeup शुरू करने से पहले लगाते हैं वो है मॉइस्चराइज़र। मॉइस्चराइज़र को हिंदी में क्रीम बोलते हैं। क्रीम का यूज़ त्वचा में नमी देने के लिए किया जाता है जिससे ड्राइनेस दूर हो जाए। स्किन पे अच्छे से मॉइस्चराइज़र लगाने के बाद कंसीलर का यूज़ किया जाता है। कंसीलर एक तरह की क्रीम होती है जो झाई, काले धब्बे, मुहासे आदि को छुपाने के लिए फेस पर लगाई जाती है। कंसीलर लगाने से आपकी पूरी स्किन इवन दिखाई देने लगती है और दाग धब्बे हट जाते हैं। कंसीलर लगाने के बाद फाउंडेशन लगाते हैं। फाउंडेशन को हमारी फेस और गर्दन की त्वचा को एक जैसे रंग का दिखने के लिए लगाया जाता है। फाउंडेशन लगाने के बाद नेक्स्ट नंबर होता है पाउडर का। पाउडर हमारे makeup में इसलिए यूज़ किया जाता है कि हमारे फेस पे जो एक्सेस ऑयल है वो हट जाए, तो ऑयल फ्री स्किन बनाने के लिए हम पाउडर का यूज़ करते हैं। पाउडर के बाद बारी आती है ब्लश की। ब्लश का यूज़ गालों को गुलाबी या लाल रंग देता है। आजकल गुलाबी या लाल रंग के अलावा भी तरह तरह के ब्लश आते हैं जिन्हें आप अपनी स्किन टोन के हिसाब से ख़रीद सकते हैं। नेक्स्ट है आई शेडो। आई शेडो भी एक तरह का पाउडर होता है जिसका इस्तेमाल पलकों के ऊपर उन्हें आकर्षित बनाने के लिए किया जाता है। आई शेडो भी डिफरेंट डिफरेंट कलर्स के होते हैं, उन्हें आप अपने कपड़ों के मुताबिक अपने आईज़ के ऊपर लगा सकते हैं। नेक्स्ट है eye line eyeliner pencil. Eyeliner pencil आँखों की जो बिल्कुल कॉर्नर हमारे होते हैं पलकों से ऊपर, उसके ऊपर लगाई जाती है। इसका उपयोग आँखों की सुंदरता को बढ़ाने के लिए किया जाता है। आई आईलाइनर पेंसिल भी डिफरेंट डिफरेंट शेड्स में मार्केट में अवेलेबल है। नेक्स्ट हमारे पास है फॉल्स आई लैशेज़। इनका उपयोग प्राकृतिक पलकों को लंबा, घना और भरा हुआ दिखाने के लिए किया जाता है। कई बार पलकें बहुत लाइट होती हैं, उनमें ज़्यादा बाल नहीं होते, तो फॉल्स आई लैशेज़ का यूज़ करते हैं। आई लैश कर्लर जो होता है उससे जो आई लैशेज़ होती हैं हमारी पलकी होती हैं उनको मोड़ा जाता है, मोड़कर एक सुंदर आकार दिया जाता है जो makeup के साथ बहुत अच्छा लगता है। नेक्स्ट है मस्कारा। मस्कारा एक लिक्विड होता है, एक तरल पदार्थ होता है जो पलकों पर लगाया जाता है ताकि पलकें घनी और लंबी दिख सके। मस्कारे से आंखें बहुत ज़्यादा आकर्षित दिखाई देने लगती हैं। अब बारी आती है हमारे लिप्स की। सबसे पहला है लिप लाइनर पेंसिल। पेंसिल का उपयोग होठों के चारों ओर आकार को परिभाषित करने के लिए किया जाता है। पेंसिल लगाने के बाद हम लिप ग्लोस लगा सकते हैं अगर हमें लिपस्टिक नहीं लगानी है। लिप ग्लोस से होठों में एक अलग सी शाइनिंग आ जाती है। और अगर आप लिप ग्लोस को अवॉइड करना चाहती हैं तो उसकी जगह पे हम लिपस्टिक का उपयोग भी कर सकते हैं। लिपस्टिक डिफरेंट डिफरेंट कलर्स में अवेलेबल होती है। यह होठों पर उन्हें चमकदार बनाने के लिए लगाई जाती है और इसे आप अपने सूट की मैचिंग भी लगा सकते हैं या वैसे भी कोई अपना फेवरेट कलर लगा सकते हैं। नेक्स्ट होता है क्यूटिकल पुशर एंड ट्रिमर। नाखूनों और टॉय नेल को ट्रिम करने के लिए इसको उपयोग किया जाता है। इससे नाखूनों की सफाई, नाखूनों को ट्रिम करना और उन्हें अच्छी शेप देना सभी कार्य किए जाते हैं। Wooden manicure sticks, wooden manicure sticks ये जो है मैनिक्योर में काम आती हैं। नाखूनों को साफ करने के लिए इन्हें इस्तेमाल किया जाता है। नाखूनों के पास जो अलग सा मांस हमें दिखता है, जो स्किन दिखती है, उस स्किन को हटाने के लिए इस वुडन मैनिक्योर स्टिक्स का यूज़ किया जाता है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए और ऐसे ही अन्य वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, मिलते हैं अगले वीडियो में।